Hi friends, assalamualaikum, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही tasty recipe. तो आज हम बनाने जा रहे हैं Coconut chutney, जो कि हम idli के साथ भी खा सकते हैं, मेंदू वड़े के साथ भी खा सकते हैं, या आप इस chutney को ऐसे भी खा सकते हैं, इतनी ये tasty बनती है। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक नारियल, क्योंकि हम nariyal ki chutney बना रहे हैं तो एक फुल नारियल यहाँ पे यूज़ होगा। इसके मैंने छोटे-छोटे पीस कट कर लिए हैं और इसे वॉश कर लिया है। तो इसे मैं पीसने वाली हूँ, तो मिक्सर के एक जार में मैंने इसे ऐड कर दिया है इस तरीके से। तो इसे हम मिक्सर में एक बार चला लेंगे इस तरीके से। देखिए, एक से दो बार मैंने इसे पीस लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चना, जो भुना हुआ चना होता है वो मैंने एक कप लिया है, या आप ये भुने हुए चने की दाल भी मिलती है मार्केट में, वो भी यूज़ कर सकते हैं। दलिया भी मिलता है, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो वो मैंने यहाँ पर लिया है, तो वो इसमें ऐड कर देंगे। एक कप चना लिया है। अब यहाँ पर हमें लेना है एक कप मूंगफली। तो मूंगफली को तवे पर रोस्ट करना है और उसका छिलका निकालना है और वो इसमें ऐड कर देना है। यहाँ पे मैंने पहले से ही पीस कर रखा हुआ था, क्योंकि अक्सर वो काम आती है। मूंगफली को मैं हमेशा रोस्ट करके छिलका निकाल कर पीस कर रखती हूँ। तो यहाँ पे एक कप मैंने लिया है पिसी हुई मूंगफली, वो इसमें ऐड कर देंगे। आपको बस मूंगफली को रोस्ट करना है और उसका छिलका निकाल कर एक कप इसमें ऐड कर देना है। यकीन मानिए ये बहुत ही tasty बनती है chutney, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे चार से पाँच हरी मिर्च। तो हरी मिर्च की क्वांटिटी को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने चार से पाँच ऐड किया है और आठ से नौ लहसुन की जो कलियाँ होती है वो इसमें ऐड कर दिया है। तो कुछ छोटी बड़ी कलियाँ थी तो मैंने आठ से नौ लिया है, आप अपने हिसाब से लीजिएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक कप के करीब फ्रेश हरा धनिया। इसमें आप पुदीना भी ऐड कर सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैंने स्किप कर दिया है। तो अगर पुदीना है तो आधा कप आप इसमें ऐड कर दीजिए। अब इसमें जाएगा नमक, तो अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करना है, तो वन टीस्पून मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट, तो वो है दही। तो एक कप दही मैंने लिया है, घर का जमाया हुआ दही है ये, तो एक कप लिया है, तो वो भी इसमें ऐड कर देंगे। तो ये सब चीज़ों को हमें अच्छे से पीस लेना है, फाइन पेस्ट बनानी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सब चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है मिक्सर में, इसकी पेस्ट बना ली है। तो यहाँ पर हमारी Coconut chutney जो है वो बनके रेडी हो गई है। बहुत ही यम्मी होती है, बहुत tasty बनती है। मैं तो इसे ऐसे ही स्पून से खाती हूँ, इतनी ये tasty बनती है। तो इसे हम तड़का देंगे। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा पैन रख दिया है गैस पर। अब इसमें हम ऐड करेंगे तेल। तो दो से तीन टेबलस्पून मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल जैसे ही गरम होता है तो हम फ्लेम को कर देंगे लो और इसमें हम ऐड करेंगे ज़ीरा।
तो वन टीस्पून ज़ीरा इसमें ऐड कर देंगे, फ्लेम को लो रखना है। वन टीस्पून राई इसमें ऐड कर देंगे। ये जितने भी Ingredients हैं सब बहुत अहम है तड़के के लिए, तो इसे स्किप ना कीजिए। इसमें अब जाएगा हींग, तो आधा छोटा चम्मच हींग मैंने ऐड कर दिया है और आठ से दस कड़ी पत्ता ऐड कर दिया है। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च जो होती है वो तीखी नहीं होती है, तो वो मैंने यहाँ तीन से चार ली हूँ, तो वो इसमें ऐड कर दिया है। इसे भी अच्छे से आधे मिनट के लिए हम भून लेंगे। अब यहाँ पे तड़का हमारा रेडी हो गया है, तो तड़का लगा देके chutney में देखिए, तो बहुत ही tasty chutney बनके यहाँ पर रेडी हो गई है और बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। बहुत ही कम चीज़ों के साथ हम इसे घर पर बना सकते हैं। बहुत ही इजी recipe है, तो आप इसे idli के साथ भी खा सकते हैं, इतनी ये tasty बनती है। और मेरी जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो sambhar की है और idli की वीडियो भी मैं जल्द ही अपलोड करने वाली हूँ, तो आप ज़रूर देखिए। तो आप भी इस डिश को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही tasty बनती है। वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, और नेक्स्ट वीडियो मेरी ज़रूर वॉच करना idli और sambhar की। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई और आसान सी recipe के साथ। तब तक दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।